Unlimited Hindi Documentaries देखने के लिए लॉग इन करें, InfinityStream.tv पर रात के समय खुले आकाश में ये टिम्टेमाते तारे, जो पूरे आकाश में मोतियों की तरब बिखरे हुए हैं, ये मानव को शुरू से ही आकर्शित करते हुए आए हैं इस ब्रहमान्द में फैली अरबो आकाश कंगाई, और उनके विखरे अरबो आकाश गंगाऊं का ये विशाल ब्रहमान्द हमेशा से ऐसा नहीं था इस विशाल और रहस्यों से भरपूर ब्रह्मांड का जन्म एक रोमांच कारी और रहस्यमई घटना बिग बैंक से हुआ था शुरुआत से ही मनुष्ये ने अपनी कलपना शक्ति और विज्ञान की सहायता से इसके रहस्यों को जाननी की कोशिश की है कभी मनुष्यों को लगता था कि यह आकाश भगवान ने बनाया है इसे भगवान अपनी मर्जी से चलाता है और पूरे ब्रह्मांड पर शासन करता है आकाश में बिखरे अनगिनत तारू को देख कर लगता है कि ये ब्रह्मांड अनन्त है इसका कोई अन्त नहीं है जब विख्यान अपनी शैशव अवस्ता में था तब लगता था कि ना तो इस ब्रह्मांड का कभी जन्म हुआ था और ना ही आने वाले समय में ये कभी खत्म होगा ना तो सूर्य से बढ़ा कोई अर तारा हो सकता है और ना ही इसकी रोशनी कभी खत्म होगी सूरज हमेशा से था है और आगे भी हमेशा ही रहने वाला है लेकिन जैसे जैसे विज्ञान ने अपने पंक खोलने शुरू किये तो खुलने वाले रहस्यों ने मनुष्य की प्राचीन सभी धारणाओं को तोड़ दिया और इसके प्रती और जिग्यासा जगा दी इस अनन्त से लगने वाले ब्रम्हांड का जन्म एक छोटे से पॉइंट से हुआ है अगर मैं ये कहूं कि उस छोटे से पॉइंट में हुए चमतकारी विस्पोट यानी बिग बैंक से ही इस अनन्त तक पहले अनगिनत तारों से भरे आकाश का जन्म हुआ है तो शायद आप म ही जीवन की ये सारी संभावनाई थी ब्रम्हांड के जन्म से पहले ये 100 अरब आकाश गंगाई और हर एक आकाश गंगा में फैले 100 अरब तारे एक ही पॉइंट में थे इस पॉइंट का आकार परमानु से भी छोटा था इस पॉइंट में अनन्त उर्जा समाहिक थी लेकि या फिर वो छोटा सा पॉइंट किस चीज से टकराया कि उसमें एक बड़ा विस्पोट यानि बिग बैंग हो गया और पलक छपकते ही ये विशाल ब्रम्हांड अस्तित्व में आया वैसे कुछ वज्जानिकों को लगता है कि इस छोटे से पॉइंट में उर्जा को बांध खुल गई समे की गांट खुलते ही ये चोटा सा पॉइंट फैलने लगा और देखते ही देखते सेकंड के कुछ ही पल में उस पॉइंट के अंदर भरी हुई उर्जा और मैटर का फैलाव इस पूरे ब्रम्हांड में फैल गया ये सब इतनी तेजी के साथ हुआ कि हमारे सम तो सेकंड मिंटों और घंटों में बाटता है लेकिन ब्रम्हांड के निर्मान और उसके फैलाव के लिए ये समय सीमा काम नहीं आती क्योंकि अगर हम इस ब्रम्हांड के फैलाव का समय देखे तो ये सेकंड के एक अरबवे हिस्से में ही इतना फैल गया है कि जितना ये 13 अरब 80 करोड सालों में भी नहीं फैला ब्रम्हांड के जन्म के समय ये प्रकाश की गती से भी तेज पैला तो क्या आइंस्टाइन का सिध्धांत गलत था कि इस ब्रम्हांड में कोई बी चीज प्रकाश की गती से तेज नहीं चल सकती ? क्या Physics की नियम तूट गए थे ? तो जवाब ये है कि समय के इस रूप को और ब्रम्हांड के जन्म से फैलाव के बीच के समय को मापनी की इकाई को प्लैंक टाइंग कहते हैं। बिग बैंग के बाद ऐसा लगा कि जैसे ये ब्रम्हांड हर जगे अचानक से पैदा हो गया हो। पूरा ब्रम्हांड शुद्ध उर्जा से भर गया और ब्रम्हांड के जन्म से पहले पॉइंट में उपस्थित शक्तियां जम गई और नए नए रूप में सामने आने लगी। ये बिलकुल ऐसा था जैसे पानी की भाप तरल में बदल जाती है। इसके बाद तरल पानी ठोस बर्फ में बदल जाता है। ब्रम्हांड के फैलने के बाद शक्तियों के जमने की घटनाओं ने इस ब्रम्हांड के निर्मान के लिए सबसे जरूरी ताकत ग्रैविटी का जन्म हुआ। इस ग्रैविटी के कारण इस पूरे ब्रम्हांड में फैली सभी चीजे एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हमारा सौर मंडल इस ग्राविटी के बलबूते पर चलाई मान है तो जीवन की संभावनाई भी इसी ग्राविटी के कारण पनपी है इसी ग्राविटी के कारण ब्रह्मांड में यहां वहां फैला उर्जा का अनन्त भंडार पास पास आने लगा और फिर शुरू हुआ ब्रह्मांड में निर्मान का सिलसिला ये सब इतनी तेजी के साथ हो रहा था कि अभी एक सेकंड भी पूरा नहीं हुआ था समय के बहुती छोटे-छोटे से हिस्से में ये निर्मान प्रक्रिया शुरू हो रही थी ये इतनी परफेक्शन के साथ शुरू हुई कि यदि जन्म लेने वाली ग्रैविटी का मान निर्मान के लिए ना तो जादा था और ना ही कम यदि इस ताकत का मान थोड़ा भी जादा होता तो अभी अभी हुआ बिग बैंग विसफोट फिर से जन्म लेता और कुछी प्लैंग टाइम में अने को बिग बैंग हो जाते और खत्म हो जाते इस तरह से जेवन की संभावनाई भी खत्म हो जाती यदि ग्रैविटी का मान थोड़ा भी कम होता तो बिग बैंग लगातार बनता रहता और एक पॉइंट में ही वापस सिकुड कर रह जाता हर पल नया बिग बैंग पनपता और कुछी प्लैंग टाइम में फिर से पॉइंट बन जाता तो ऐसे ही लगातार ये प्रक्रिया चलती रहती और ये ब्रम्हांड लगातार ठंडा होते हुए अंत में खत्म हो जाता एक बार फिर से जीवन की संभावनाई खत्म हो जाती हैं ये ब्रम्हांड बनता फैलता बिखरता रहता ग्रैविटी की जन्म के बाद ब्रम्हांड का तापमान तेजी से कम होने लगा अभी भी जीवन की संभावनाओं के लिए जरूरी एटम का जन्म नहीं हुआ था इसके लिए नुकलियर फोर्स के आवशक्ता थी यदि नुकलियर फोर्स नहीं होता तो एटम के नुकलियर बिखर जाते और ब्रम्हांड में DNA जैसी सनरचना नहीं बन पाती प्लैंक टाइम के एक करोडवे हिस्से में ब्रम्हांड का तापमान काफी कम हो गया था और इस समय एक नई ताकद स्ट्रॉंग पोर्स और फक्चर्ट सूपर फोर्स का जन्म हुआ इसी के साथ ब्रम्हांड में निर्माण की प्रक्रिया शुरू होने लगी और ब्रम्हांड का एक हिस्सा तेजी के साथ फैलने लगा ब्रह्मान इंफ्लुएंस की प्रक्रिया से गुजरने लगा इसका वॉलियूम 10 की पावर 19 की स्पीड से बढ़ने लगा इसे हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि किसी रेद के कंड का आकार फैलते हुए हमारे सौर मंडल के आकार से भी बढ़ा हो जाए इसके फैलने की गती बहुत तेज थी यह गती प्रकाश की गती से बहुत बहुत जादा थी इसका मतलब तो यह हुआ कि इसने आईंस्टाइन की प्रकाश की गती के नियम को तोड़ दिया आइंस्टाइन की Special Theory of Relativity कहती है कि इस प्रम्हांड में किसी भी वस्तू की गती प्रकाश की गती से तेज नहीं हो सकती। इससे हमें लगता है कि इन्फ्लूएंस की प्रक्रिया से गुजरते समय ब्रम्हांड ने आइंस्टाइन के प्रकाश की गती के नियम को तोड़ा है। इतना तेजी से बढ़ने लगा कि जैसे की प्रकाश की गती से भी तेज हो। बिग बैंक के समय चारो तरब फैले पधार्थ का वॉल्यूम दसकी घात के रूप में तेजी से फैल रहा था। इन्फ्लूएंस ने ब्रम्हांड में हर दिशा में चारो और समान रूप से समान संख्या में अलग-अलग गैलक्सीज को बिखेर दिया। यही रीजन है कि जब हम ब्रम्हांड की मैपिंग करते हैं तो हमें हर दिशा में समान संख्या में तारे और गैलक्सीज दिखाई देती हैं। यह सिर्फ अभी तक सैधानतिक रूप से ही परिभाशित था। इसका कोई भी व्यग्यानिक सबूत नहीं था। जब तक इसका कोई वैज्ञानिक सबूत नहीं मिलता, तब तक इंफ्लूएंस सिर्फ एक सस्पेंस ही बना रहा। इंफ्लूएंस है या नहीं इसकी जानकारी के लिए हमें ब्रह्मान्ड के जन्म के शुरुवाती पहले सेकंड में जहाकना होगा। यानि हमें समय में लगभग 13 अरब प्रकाश वर्ष पीछे जाना होगा। ये संभव नहीं है लेकिन एक तरीका है जिससे समय में काफी पीछे तक जाया जा सकता है। इसके लिए हमें अपने अंत्रिक्ष की गहराईयों में जाना होगा। जब हम रात में चमकते तारों को देखते हैं तो हमें वर्तमान की जगे हमारा बीता हुआ कल नजर आता है। सुबे होते ही सूरज की रौषनी को हमारी धर्ती तक पहुँचने में लगभग 8 मिनिट 30 सेकंड का समय लगता है। इसका मतलब है कि सूरज हम से 8 मिनिट प्रकाश की दूरी पर इस्थित है। इसका अर्थ है कि यदि सूरज अभी खत्म हो जाए तो हमें इसका पता 8 मिनिट 30 सेकंड के बाद चलेगा। हम सूरज की 8 मिनिट 30 सेकंड पुरानी तस्वीर देखते हैं। इसी तरह से यदि हम किसी सूपर नोवा की स्टेलर विसफोर्ट की तस्वीर देखते हैं, तो वो 1,67,000 वर्ष पुरानी होती है। ये वो समय है जब पहली बार धर्थी पर मनुष्य ने जन्म लिया था। क्योंकि सूपर नोवा का स्टेलर विसफोर्ट पृत्वी से लगभग 1,67,000 प्रकाश वर्ष की दूरी पर हुआ है। प्रकाश वर्ष का अर्थ है कि प्रकाश की द्वारा एक साल में तै की गई दूरी। ये दूरी हमारी धर्थी के लिए काफी जादा बड़ी है। लेकिन दूर तक पहले अंत्रिक्ष के लिए ये सिर्फ मिलीमिटर, सेंटीमिटर जैसी ही है। प्रकाश एक सेकेंड में लगभग तीन लाख किलोमीटर की दूरी तै करता है। और इस हिसाब से प्रकाश एक साल में लगभग 9.461 ट्रिलियन किलोमीटर की दूरी तै करता है। जब हम अंत्रिक्ष की ओर जादा गहराईयों में जांकते हैं तो हमें ऐसी गैलक्सीज भी मिलती हैं जो प्रित्वी से लगभग 12-13 अरब प्रकाश वर्ष दूर होती हैं। यानि हम उस गैलक्सीज की आज की तस्वीर नहीं देखते हैं बलकि उसके जन्म के समय की तस्वीर हमें दिखाई देती हैं। हो सकता ही कि हमें इतनी दूरी पर दिखाई देने वाली चीज आज अंत्रिक्ष में उपस्थित हो भी या नहीं भी। ये बिल्कुल किसी साइंस फिक्षन मूवी के सीन जैसा ही लगता है। या फिर कहें कि हमारे पास अपने अतीत में जहांकने की एक टाइम मशीन है जो हमें ब्रम्हांड के जन्म के बाद की तस्वीर दिखाती हैं। यहां इस दोरी पर हमें बनी हुई गैलक्सीज ही नजर आती है। लेकिन इंफ्लेशन है या नहीं इसके लिए हमें गैलक्सीज के बनने से पहले के समय में जाना होगा। लेकिन ये संभव नहीं लगता क्योंकि अंतरिक्ष में इस्थित हबल टेलिसकोप इतनी ही दूरी तक देख सकती है। हबल टेलिसकोप में ब्रम्हांड का ऐसा ही इलाका नजर आता है जहां पर तारो और गैलक्सीज के भंडार है। लेकिन गैलक्सीज के बनने से पहले औ हमें और भी गहराई में जाना होगा। कई बर छोटी-छोटी चीज़ें भी ब्रम्हांड के अद्भुत रहस्यों को खोल देती है। और इसका जवाब हमें टीवी की स्क्रेन पर नजर आने वाली जिलमिलाहट में नजर आता है। सन 1964 में रॉबर्ट विलियमसन और ओर्ण विंजिनियस दोनों ही भहतिक वैज्ञानिक अंतरिक्ष से आने वाली रेडियो तरंगों को सुन रहे थे। उन्हें हर बार रेडियो तरंगों की आवास के पीछे हमिंग सुनाई दे रही थी। दोनों ने सोचा कि ऐसा शायद रिसीवर में जमी हुई कबूत्रों की पीछे सुनाई देने वाली हमिंग बहुत जादा बढ़ गई थी। दोनों ने इस बात का परिक्षन करके निश्कर्ष निकाला की ये आवास ब्रह्मांड के जन्म के तुरंत बात की है। इस कारण पूरे ब्रह्मांड में भयंकर कोहरा चाया हुआ था। इस कोहरी के बीच जब इलेक्ट्रों और प्रोटोन आपस में मिले तो अचानक ही ये कोहरा खतम हो गया और तब पहली बार प्रकाश ने गती पकड़ी। तब से लेकर आज तक ये प्रकाश लगातार अंत जाता है और हमें सब कुछ साफ साफ दिखाई देने लगता है। तब दूर से आने वाली रोश्नी दूर तक फहली जगे को प्रकाशित कर देती है। इसे कॉस्मोलोजिस्ट कोस्मिक माइक्रोवेव बैक्ग्राउंड कहते हैं। ये कॉस्मिक माइक्रोवेव में स्थापित किया। इसका उपयोग एजनसी ने अंतरिक्ष के कॉस्मिक माइक्रोवेव बैक्राउंड का नक्षा लेने में किया। इस सेटिलाइट में लगे सेंसर इतने जादा सेंसिटिव है कि ये एक डिगरी तापमान के 10 लाखवे हिस्से को भी आसानी से माप सकते ह इस सेटिलाइट की सहायता से वेग्यानिकों ने कॉस्मिक माइक्रोवेव बैक्राउंड को तयार किया। ये खोज मानब जाती की सबसे बड़ी खोज में से एक है। ये खोज डियेने की खोज के बराबर ही थी। ये कॉस्मिक माइक्रोवेव बैक्राउंड लाल और नीले धब्बों से भरा हुआ है जो ये बताता है कि नीले धब्बों की जगे ब्रम्हांट ठंडा हो गया है और नीले धब्बे बाद में नए स्पेस में वदल जाएंगे लेकिन वही लाल धब्बे अंतरिक्ष की गर्म जगों के बारे में बताते हैं जो ये बताता है कि अंतरिक् करते थे लेकिन अभी भी वेज्ञानिकों को इसके लिए एक पुखता सबूत की आवशक्ता थी। के कारण अलग-अलग दिशाओं में ब्रम्हांड के अलग-अलग गती से फैलने के कारण पैदा हुई थी। वेज्ञानिकों को लगता है कि इन्फलेशन कभी नहीं रुकने वाली एक प्रक्रिया है और ये प्रक्रिया नए प्रम्हांड के निर्मान के लिए जिम्मेदार है। वेज्ञानिकों को लगता है कि अंतरिक्ष की जिन गहराईयों से आज तक प्रकाश हम तक नहीं पहुँचा है या फिर भविश्य में भी कभी नहीं पहुँचेगा। ऐसी जगों पर भी इंफ्लेशन हुआ था और आज भी हो सकता है कि वहाँ इंफ्लेशन चल रहा हो। मार्च 2014 का दिन वेज्ञानिकों के लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया। मार्च 2014 में दक्षणी ध्रुवी पर लगे एक सेटेलाइट ने अंतरिक्ष में फैलने वाली ग्रेविटेशनल बेव को ढूण निकाला और इसके आंकडे काफी चौकाने वाले थे। इन आंकडों ने इंफ्लेशन की उपस्थिती पर पक्की मुहर लगा दी। इनफ्लेशन का सिध्धान्त हमें बताता है कि क्यों अंतरिक्ष में चारो तरफ समान रूप से गैलेक्सीज और तारे बिखरे हुए हैं। इनफ्लेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जो छोटी सी नजर आने वाली जगे में। सेकंड की कुछ ही हिस्से में तेजी से एक नए और विशाल ब्रम्हांड को जन्म दे सकता है। इसका अर्थ है कि जब इनफ्लेशन रुखता है तब वो उस जगे पर नए ब्रम्हांड को जन्म देता है। इसका मतलब तो ये हुआ कि हर समय स्पेस में बहुत सारे ब्रम्भांड जन्म ले रहे हैं। ये इस बात पर मुहर लगाते हैं कि इन्फ्लेशन के कारण इस्पेस में हमारे जैसे हसारों ब्रम्भांड हो सकते हैं। इसका सीधा सा अर्थ है कि जिस तरह से सौ अरब गैलेक्सीज में सौ अरब तारे हैं, तो वही इस तरह से सौ अरब ब्रम्हांडों में से एक हमारा ब्रम्हांड हो। हो सकता है कि हमारे से मिलते जुलते धरती हो, उस पर हमारे से मिलते जुलते जीवन की संभावनाव में मिलते जुलते लोग रहते हो. अब अगर ये बात सही है तो हमारे इस ब्रम्हांट का आकार हमारी सोच से काफी जादा बड़ा हो सकता है. लेकिन आकड़े इशारा करते हैं कि स्पेस की तुल्ना में हमारे ब्रम्हांड का आकार अभी भी बेस बॉल जितना ही बड़ा है इन्फलेशन के बाद ब्रम्हांड की उम्र अभी एक सेकंड के एक खरबवे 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 जितना ही पुराना है तो वही इस समेश का तापमान एक हजार खरब खरब डिगरी चितना है इस समेश ब्रम्हांड में सिर्फ उर्जा ही उर्जा भरी हुई है इस समेश इतने जादा तापमान में ब्रम्हांड में सिर्फ रेडियेशन ही रेडियेशन भरा हुआ था इस समय ब्रम्हांड उर्जा का एक गोला था और ये लगातार उर्जा को जोंके जा रहा था ताकि हमें आज नजर आने वाली हर चीज का निर्मान हो सके अगर उस समय उर्जा ही उर्जा भरी हुई थी तो ये मटीरियल से भरा ब्रम्हांड कैसे बना लोगों को लगता था कि ऐसा नहीं है क्योंकि उर्जा और मटीरियल दोनों ही अलग-अलग चीजें हैं लोगों को लगता था कि उर्जा ना तो मटीरियल में बदल सकता है और ना ही मटीरियल उर्जा में लेकिन 1905 में आइंस्टाइन की एक खोज ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया आइंस्टाइन ने बताया कि उर्जा और मटीरियल एक सिक्के की दो पहलूओं की तरह है जिने अलग नहीं किया जा सकता उनका कहना था कि अगर आपके पास उर्जा है तो आप उसे मटीरियल में बदल सकते हैं और यदि आपके पास मटीरियल है तो आप उससे उर्जा का एक बड़ा भंडार प्राप्त कर सकते हैं इसके लिए आइंस्टाइन ने अपनी गणितिय गणनाओं के बाद एक गणितिय समीकरण E is equal to mc square दिया इसी समीकरण ने भविशे में दुनिया के सबसे विनाशक हतियार परमाणू बम की नीव रखी थी आइंस्टाइन का समीकरण बताता है कि यदि आपके पास वन ग्राम मैटर है तो आप 3 x 10 पार 8 कैलरी उर्जा प्राप्त कर सकते हैं आइंस्टाइन का समीकरण कहता है कि ब्रम्हांड में पाए जाने वाला हर एक पधार्थ उर्जा का एक concentrate group है जिस तरह से परमाणू बम के विसफोर्ट से material उर्जा में बदल जाता है उसी तरह से बिग बैं के विसफोर्ट के बाद उर्जा पधार्थ में बदल गई लेकिन क्या ये पधार्थ आज नजर आने वाले पधार्थ जैसा ही था इसका जवाब है नहीं क्योंकि आज नजर आने वाली चीजे शुरुआत में बने पधार्थों के संयोग से मिलकर बनी है इसका मतलब है कि आज नजर आने वाले पधार्थ के निर्मान का एक बेस पधार्थ मौजूद था जिसे विज्ञानिक God Particle कहते हैं विज्ञान के सिध्धान्त कही हुई बातों पर ही नहीं चलते बलकि ये तो प्रयोगों के आधार पर प्रमानित होने से ही चलते हैं God Particle एक कलपना मात्र था यदि God Particle का अस्तित्व था तो विज्ञानिकों को इसके लिए पुखता सबूत चाहिए थे पुखता सबूतों के लिए विज्ञानिकों ने दुनिया का सबसे बड़ा प्रयोग व्रुक हेवन नैशनल लेबोरेटरी में शुरू किया यहां चार किलोमीटर लंबी गोल्ड सुरंग में विज्ञानिक ब्रमान्ड के जन्म के एक सेकेंड के 10 लाखवे हिस्से में बनी परिस्थितियों को उत्पन करनी की कोशिश करते हैं यहां विज्ञानिक एक सेकेंड में 78,000 बार गोल्ड के नुकलियाई को फायर करते हैं और उनकी टकर स्टार डिटेक्टर में करवाते हैं यह टकर बड़ी जवर्दस्त होती है और इससे चारो और कण ही कण बिखर जाते हैं यह बिलकुल ऐसा होता है जैसे कि जब दो कारे एक साथ स्पीड से एक दूसरे से टकराती हैं तो उनकी विंडो में लगे काँच चारो तरफ बिखर जाते हैं यहां वेग्यानिक प्रोटोन प्रोटोन की बीच बड़ी टकर करवाते हैं टकर की बाद बड़ी मात्रा में कण पैदा होते हैं और इन कणों की संख्या कणों के टकरानी की स्पीड पर निर्भर करती है इन कणों को वेग्यानिकों ने क्वार्क नाम दिया जब वैज्ञानिकों ने इसका विशलेशन किया तो पाया की इस समय एक विशेश प्रकार का तरल बनता है लेकिन उसका अस्तित्व जादा समय तक नहीं रहता है ये ऐसा तरल होता है जो आज से पहले कभी उपस्थित नहीं था हो सकता है ये तरल ब्रम्हांड के जन्म के समय मौजूत रहा हो इस तरल की खास बात ये है कि ये पानी के मुकाबले काफी अच्छे से बहता है इस समय ब्रम्हांड में उपस्थित एक शक्ती स्ट्रॉंग पोर्स ने प्रोटोन के सार्थ कौर्क को जोड़ दिया और धीरे-धीरे मैटर का निर्मान होने लगा लेकिन इस समय बने मैटर का कोई मास नहीं था जबकि आज की समय में उपस्थित मैटर में मास होता है बिना मास के कोई भी मैटर प्रकाश की कती से दोड़ेगा और वो एक लाइट की तरह नजर आएगा अब विज्यानिकों के लिए सबसे बड़ा सरदर्द मैटर का मास है कि जब ब्रम्हान के जन्म के समय मैटर का कोई खास मान नहीं था तो आज के ब्रम्हान में मास आया तो कहां से आया इसका जवाब दिया 1970 के दशक में पीटर हिक्स ने उन्होंने बताया कि ब्रम्हान में एक फील्ड काम करता है जिसे उनके सम्मान में हिक्स फील्ड कहते है ये फील्ड ब्रम्हान में दिखाई नहीं देता है लेकिन इस फील्ड के कारण ही ब्रम्हान में मास की उत्पती होती है पीटर हिक्स कहते हैं कि ब्रह्मांड में कणों की उपस्तिती बढ़ने से इस ब्रह्मांड में हिक्स फील्ड के साथ पधार्थ के निर्मान के बुनियादी कण आपस में जुडने लगे और उन कणों में मास पैदा होने लगा फिक्स फिल्ड के साथ कोई भी कर्ण जितना जादा जुडता है उतना ही जादा उसका मास बढ़ने लगता है और यही रीजन है कि शुरुआती ब्रम्हांड के मुकाबले आज के ब्रम्हांड के कर्णों में मास की उपस्तिती है अब विज्ञान के सामनिक नया प्रशने खड़ा हो गया कि क्या बोसोन फिल्ड मौजूद है या नहीं इसके लिए विज्ञानिकों ने CERN में दुनिया की सबसे बड़ी लेब और मशीन के साथ प्रयोग शुरू किया इस प्रयोग को लार्ज हेड्रेजन कॉलाइडर यानि LHC कहते हैं इस प्रयोग शाला का निर्मान जमीन से 300 फिट की गहराई में किया गया है यहां 27 किलोमीटर लंबी कंक्रीट से बनी दो सुरंगों से दो प्रोटोन बीम को टकराया जाता है और उनके बीज की टकर के बाद के निशकर्षों का विशलेशन किया जाता है यहां लगबग 3800 वैज्ञानिकों की टीम काम करती है इस बीम के सेंटर में हुई टकर से प्रोटोन आपस में टकरा कर अनेक कंडों में बिखर जाते हैं वैज्ञानिकों ने अनेकों बार इस प्रयोग को दोहराया लेकिन वैज्ञानिकों को सफलता 14 मार्च 2013 में मिली इस दिन वैज्ञानिकों ने घोशना की कि उन्होंने प्रोटोन की टकर के बाद एक ऐसा कंड खोज निकाला है जो किसी भी कंड के साथ मिलकर एटम और उसके मास का निर्मान करता है वैज्ञानिकों के अनुसार ये एक ऐसा कंड है जिसके बिना किसी भी मैटर की कलपना नहीं की जा सकती क्योंकि अगर किसी मैटर का मास नहीं होगा तो वह अस्तित्व में नहीं रहेगा और मैटर के मास के लिए इस कण का होना बहुत आवशक है विज्यानिकों ने बताया कि अगर इस कण के बिना किसी मैटर में मास बन भी जाए तो एटम का निर्माण नहीं हो सकता और बिना एटम के किसी भी चीज का अस्तित्व संभव नहीं है वेज्ञानिकों ने इस गुलियादी कन को हिक्स बोसोन नाम दिया और इसी हिक्स बोसोन को God Particles के नाम से जाना जाता है तो अब तक ब्रम्हांड सिर्फ 1 सेकंड पुराना ही था ब्रम्हांड के निर्मान के लिए ज़रूरी 4 ताकते कमजोर nuclear force, gravity, electromagnetic force और ताकतवर nuclear force का चन्म हो चुका था ये चारो force मिलकर ब्रह्मांड का निर्मान करते हैं ये चारो force कैसे मिले इसके लिए वग्यानिकों को ऐसे तापमान की आवशक्ता थी जो इन चारो ताकतों को बांधने की ताकत रखती हो इस बात का चवाब वग्यानिकों को साउथ पोल में लगे BISIC2 टेलिसकोप में मिला इस टेलिसकोप ने ब्रह्मान में ऐसे तापमान को डिटेक्ट किया जो LHC से भी एक करोड गुना साधा गर्म था ये तापमान चारो बलो को एक साथ बांधने की ताकत रखता था अब ब्रह्मान में मैटर ही मैटर फैल गया था लेकिन इसी समय फिर से एक नई समस्या उत्तपन हो गई ब्रह्मान में प्रोटोन की टकर के बाद पैदा हुई उजा से मैटर और एंटी मैटर बने दोनों ही प्रकृती में विपरीद थे और जब दोनों एक साथ मिलते तो एक दूसरे का अस्तित्व ही खतम कर देते अब ब्रह्मान में अस्तित्व का भयानक युद्ध शुरू हुआ लेकिन इस युद्ध में जीत मैटर की हुई और एंटी मैटर हार गया यानि कि ब्रह्मान में मैटर की संख्या साधा थी और एंटी मैटर की संख्या कम और इसी असंतुलन से हमारे ब्रह्मान का जन्म हुआ लेकिन anti-matter और matter की संख्या असमान क्यों रही इसका जवाब मिलना बाकी है और इसी के साथ अनेक ब्रह्मांड के रहस्य का खुलना भी बाकी है ब्रह्मांड के जन्म के एक सेकंड के बाद ही ब्रह्मांड का इतना विस्तार हो चुका था जितना की पिछले 13 अरब सालों में भी नहीं हुआ है ये पूरी कहानी ब्रह्मांड के जन्म के सिर्फ एक सेकंड की कहानी है अगर हम इसे शौट में समझे तो ये बस इतना सा है कि छोटे से गोले के विस्तार के बाद हुए भयंकर विस्पोर्ट के कारण ग्राविटी के जन्म के बाद स्ट्रॉंग पोर्स पैदा हुई इसके बाद इंफलेशन का उथल पुथल भरा दोर शुरू हुआ और देखते ही देखते हिक्स फिल्ड और हिक्स बोसोन कणों का जन्म हो गया इससे मैटर बने और मैटर में मास के बनने से परमाणों का निर्माण हुआ और फिर छड़ा एक युद्ध मैटर और एंटी मैटर के बीच दोनों के असंतुलन के कारण बना हमारा ये ब्रम्हांड बिग बैंक के 3,8,000 साल बाद ब्रम्हांड के फैलने की कती काफी धीमी हो गई और अब ब्रम्हांड पहले के मुकाबले ठंडा होने लगा था इसके बाद एलिमेंट्स के बनने का दौर शुरू हुआ यानि जीवन के पैदा होने की संभावनाओं ने आकार लेना शुरू किया पहले एलिमेंट्स से हाइड्रोजन और हीलियम जैसे परमानों बने जो लीथियम जैसे परमानों में बदलने लगे ब्रम्हांड लगा तार बनने लगा बिग बैंक के 100 मिलियन सालों के बाद पहली बार हमारे इस ब्रम्हांड में सूपर नोवा का विस्पोट हुआ और इससे पहली बार ब्रम्हांड में तारों का जन्म हुआ अब ब्रम्हांड तारों से भरा इलाका था ब्रम्हांड लगातार अपने आपको विकसित कर रहा था और लगातार ठंडा हो रहा था ये काफी धीरे चलने वाली प्रक्रिया का हिस्सा था अब ब्रम्हांड में जिधर भी नजर डाले उधर तारों का जुंड नजर आता था ब्रम्हांड में काम करने वाली चार ताकतों ने बिग बैंग के 500 मिलियन साल के बाद काफी धीमी प्रक्रिया के बाद गैलक्सीज का निर्मान करना शुरू कर दिया लेकिन जीवन अभी भी बहुत दूर था क्योंकि जीवन की संभावनाव के लिए बुनियादी तापमान अभी भी काफी दूर था बिग बैंग के 4 बिलियन सालों के बाद प्लैनेट स्यानी की ग्रहों के बनने की प्रक्रिया शुरू हुई और बिग बैंक के 9 बिलियन सालों के बाद पहला सोलर सिस्टम नजर आया, जिसमें एक तारे के चारों और बहुत सारे प्लैनेट्स चक्कर लगा रहे थे। तो ये थी मेरे जन्म की कहानी जो विनाशक विस्पोर्ट से जन्म लेती है। जाएगी। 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 जाएगी।